नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बार फिर से हिमाचल प्रदेश में जो HP assistant professor college cadre की परीक्षा है, देखिए उसका जो हमने पिछले जो 60 क्वेश्चन थे वो पहले डिस्कस कर लिए हैं इससे पहले। तो अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे एक बार तो आप उनको भी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जो असिस्टेंट प्रोफेसर के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको जाके आप चेक कर सकते हैं। आज हम 61 से लेकर के 80 तक के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करेंगे इसमें। तो चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पर देखिए, भारत सौभाग्य नाटक के लेखक कौन है? तो सिंपल सा प्रश्न पूछा गया है। हालांकि यहाँ पर जितने भी विकल्प दिए गए हैं वो सारे के सारे आप देखेंगे एक नाटककार की अपेक्षा ही ज़्यादातर अपनी जो काव्य रचनाएं हैं उनके लिए फेमस हैं, क्योंकि भारतेंदु युगीन जितने भी यहाँ पर लेखक हैं उन्होंने नाटक की ओर ध्यान तो दिया, भारतेंदु के अलावा बाकियों ने उतना ज़्यादा नहीं दिया है जितना भारतेंदु हरिश्चंद्र ने दिया है। लेकिन फिर भी यहाँ पर इनका जो प्रश्न पूछा गया है वो नाटक से ही रखा गया है। ठीक है, भारत सौभाग्य जो नाटक है देखिए इसके रचनाकार के बारे में पूछा गया है। तो भारत सौभाग्य के नाटककार जो हैं ये है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। इस नाम को आपने याद रख लेना है, विकल्प नंबर ई में जो रहा है। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन जो रहे हैं ये अब्र के नाम से भी लिखते थे, ये हम सब लोग जानते हैं, इसको भी आपने याद रख लेना है। और ये भारतेंदु मंडल के ही प्रमुख कवियों में से एक कवि माने जाते हैं और खासकर ये कहा जाता है कि ये भारतेंदु मंडल के प्रबल समर्थकों में से एक माने जाते हैं। ठीक है, या भारतेंदु युग हरिश्चंद्र का जो सबसे ज़्यादा समर्थन किसने किया, तो ये रहेंगे आपके बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन। फिर दूसरे नंबर पर यहाँ पर है प्रताप नारायण मिश्र। प्रताप नारायण मिश्र को कहा जाता है द्वितीय भारतेंदु, इसको भी आपने याद रख लेना है, ये नाम भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसकी जो प्रमुख रचना है देखना, इसने भारतेंदु हरिश्चंद्र का ही अनुसरण किया था और साथ ही साथ इसीलिए इसको भारतेंदु द्वितीय भारतेंदु भी कहा जाता है। प्रताप नारायण मिश्र ने क्या किया, इन्होंने भारत दुर्दशा से भी एक नाटक लिखा था और साथ ही साथ इन्होंने एक नाटक जो लिखा है देखिए वो था कली कौतुक। ठीक है, उसको भी आपने याद रख लेना है, कली कौतुक, ये किसका नाटक है, प्रताप नारायण मिश्र का। ठीक है, फिर आता है भारतेंदु हरिश्चंद्र। इनसे तो आप खैर सब जानते ही हैं कि इनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी थी, कौन से इनके अनुदित नाटक भी लिखे इन्होंने, और इन्होंने जो है दूसरे हमारे जिसको हम मौलिक कृतियां भी लिखी, मतलब मौलिक नाटक भी इन्होंने लिखे हैं। तो कुल मिला के सोलह सत्रह नाटक इनके रहे हैं, वो भी आपको खैर पता ही होने चाहिए। जैसे भारत दुर्दशा इंपॉर्टेंट हो गया, वैदिकी हिंसा, हिंसा न भवती, है ना, विषस्य विषमौषधम, दुर्लभ बंधु, मुद्रा राक्षस, धनंजय विजय, ये जो सारी कृतियां हैं ये इनकी नाटक कृतियों के अंतर्गत आते हैं। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने ही इस युग में नाटक को एक नया रूप प्रदान किया, ये हम सब लोग जानते हैं। और अगर हम बात करें देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हिंदी का पहला नाटक किसको माना था, तो ये सब हम जानते हैं कि अपने पिता जो इनके गोपाल चंद्र गिरिधर दास पिता थे, उनके जो नहुष नाटक को इन्होंने हिंदी का पहला नाटक स्वीकार किया है। ये इनकी एक प्रसिद्ध रचना थी देखना कालचक्र, जिसमें इन्होंने ये बातें बताई हैं। ठीक है, हिंदी के पहले नाटक का प्रश्न इन्होंने किस रचना में हल किया है, कालचक्र नामक रचना में। और इसी कालचक्र में इन्होंने क्या कहा था, इन्होंने कहा था कि हिंदी नई चाल में ढली है। तो ध्यान रख लेना है आपको, भारतेंदु हरिश्चंद्र बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है।
नेक्स्ट आता है यहाँ पर बालकृष्ण भट्ट। तो बालकृष्ण भट्ट ये भारतेंदु युग के सबसे कैसे कवि माने जाते हैं, वरिष्ठ कवि या सीनियर। 1844 में इनका जन्म हुआ था देखना, इसलिए इनको ये बात कही जाती है कि भारतेंदु युग के सबसे परिपक्व या सबसे प्रौढ़ कवि किसे माना जाता है, तो ये याद रख लेना आपको बालकृष्ण भट्ट को कहा जाता है। ठीक है, बालकृष्ण भट्ट ने जो अपने इनके नाटक थे देखिए, हालांकि बालकृष्ण भट्ट जो है ये हिंदी निबंध के लिए जाने जाते हैं और इन्हें हिंदी का स्टील भी कहा जाता है, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इनके बारे में कहा था। तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इनकी जो नाट्यकृति रही है नई रोशनी का विष, नई रोशनी का विष शीर्षक से इनका एक नाटक रहा है, उसको आप याद रख लीजिए। एंड इसके साथ ही साथ इनका एक अन्य नाटक भी रहा है आचार विडंबन। ठीक है, इस तरीके से देखिए आचार विडंबन, इस नाटक की रचना भी इन्होंने की है। और एक साथ ही साथ इनका था जैसा काम वैसा परिणाम, ये भी किसका नाटक रहा है, ये भी इन्हीं का नाटक रहा है। ओके, तो ये था आपका सिक्सटी फर्स्ट क्वेश्चन, जिसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा आपका बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, इस नाम को आपने याद रख लेना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, मुद्रा राक्षस नाटक के लेखक कौन है, तो नाटक रीतियों से यहाँ पर बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न ये है मुद्रा राक्षस नाटक, तो ये हम सब लोग जानते हैं, बहुत ही सिंपल साधारण सा प्रश्न है आपका, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इन्होंने क्या किया था, मुद्रा राक्षस नाटक की रचना की थी। ये नाटक किस प्रकार का है देखना, एक राजनीतिक नाटक है जिसमें चाणक्य की जो कूटनीति है वो हमें इसमें दिखाई देती है। ठीक है, सिंपल सी बात याद रख लेना है कि चाणक्य की कूटनीति पर आधारित भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक है, तो आपको याद रख लेना है ये रहा इनका मुद्रा राक्षस नाटक। और मुद्रा राक्षस नाटक जो है देखिए ये इनका एक अनुदित नाटक है एंड 1878 में इसका जो रचना वर्ष है, साथ ही साथ याद रख लेना है कि इसकी भाषा जो थी वो संस्कृत थी, लेकिन इन्होंने इसको हिंदी में रूपांतरित किया था, अनुवादित किया था। मुद्रा राक्षस जो है ये किसकी रचना है, विशाखदत्त की रचना मानी जाती है, जो इसके मूल रचनाकार रहे हैं, ये भी आपको यहाँ ध्यान रख लेना है। ठीक है, इन बातों को आपने थोड़ा सा याद रख लेना है। इसके अलावा यहाँ पर जो अन्य नाम, एक नया नाम जुड़ा है देखिए, वो है लाला श्रीनिवास दास का नाम। जो लाला श्रीनिवास दास थे इन्होंने आपके चरित्र पर आधारित नाटक भी लिखे हैं एंड साथ ही साथ आप देखेंगे कि इनके प्रेम परक जो है वो नाटक भी इनके रहे हैं जो इन्होंने प्रेम पर रखे थे, और ऐतिहासिकता के आधार पर भी इन्होंने नाटक लिखे हैं। अगर हम बात करें इनके ऐतिहासिक नाटक की, तो सबसे ऐतिहासिक जो इनका नाटक है वो है संयोगिता स्वयंवर, लाला श्रीनिवास दास का, इसको आपने याद रख लेना है। संयोगिता स्वयंवर के साथ साथ याद रख लेना है आपको देखना कि जो इनका एक अन्य नाटक भी रहा जो किस प्रकार का है, इनका प्रेम प्रधान नाटक माना जाता है, वो है आपका तप्ता संवरण और रणधीर प्रेम मोहिनी। ठीक है, ये दो नाटक क्या हो जाएंगे इनके, ये हो जाएंगे प्रेम परक, और इनका जो चरित्र प्रधान नाटक है वो कौन सा है, वो है प्रहलाद चरित्र। तो लाला श्रीनिवास दास जो है ये किस प्रकार के नाटक इसने लिखे, ऐसा भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है देखना। इसमें आपको याद रख लेना है कि इन्होंने प्रेम परक भी लिखे, इन्होंने जो है ऐतिहासिक नाटक भी लिखे एंड साथ ही साथ इन्होंने जो है चरित्र प्रधान नाटकों की रचना भी की है। तो ये सारे इन्होंने लिखे हैं। बाकियों के नाटक हमने पहले ही डिस्कस कर लिए हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। हालांकि हम सब लोग जानते हैं लाला श्रीनिवास दास भी जो है ये ज़्यादातर अपने उपन्यास परीक्षा गुरु के लिए फेमस रहे, क्योंकि हिंदी का पहला उपन्यास इन्होंने ही रचा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक प्रताप नारायण मिश्र द्वारा लिखित नहीं है? तो यहाँ पर पूछा गया है देखिए कि कौन सा ऐसा नाटक था जो इनके द्वारा नहीं लिखा गया है, आपके प्रताप नारायण मिश्र के द्वारा। तो यहाँ पर जो आपका सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन है देखिए, इसका सही आंसर क्या हो जाना चाहिए, विकल्प नंबर डी होना चाहिए कि दमयंती स्वयंवर। ये जो दमयंती स्वयंवर है ये भी किसका नाटक है देखिए, ये आपका जो बालकृष्ण भट्ट है उनका चरित्र प्रधान आधारित नाटक रहा है दमयंती स्वयंवर। इसके साथ ही साथ इन्होंने एक और नाटक भी लिखा था बृहन्नला। बाकी मैंने आपको पहले ही बता दिए जो आपका बालकृष्ण भट्ट रहे हैं, ठीक है। तो इसके कौन कौन से थे, एक तो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया भारत जो आपका नहीं भारत सौभाग्य नहीं, वो तो अंबिका दत्त व्यास का था, मतलब आपका जो बालकृष्ण भट्ट का नई रोशनी का विष, इसको याद रख लेना है आपको, ठीक है। ध्यान रखिए ये इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ आचार विडंबन ये इनके रहेंगे। बाकी बृहन्नला, नल दमयंती स्वयंवर ये भी इनके रहेंगे, तो यहाँ पर हम दमयंती स्वयंवर ही इसको याद रखेंगे। इसके अलावा जितने भी यहाँ पर देखिए प्रताप नारायण मिश्र के द्वारा ही लिखे गए हैं। बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर बी किया था, हालांकि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भी लिखा है भारत दुर्दशा, लेकिन इन्होंने भी इस शीर्षक से लिखा था, ये बात मैंने आपको पहले ही बता दी थी, ठीक है। तो इनको याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर सिक्सटी फोर्थ, प्रणयनी परिणय उपन्यास के लेखक कौन है? तो प्रणयनी परिणय ये जो उपन्यास रहा देखिए ये है किशोरीलाल गोस्वामी का उपन्यास। तो औपन्यासिक विधाएं भी यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपको कि कौन सा उपन्यास जो है वो किसका है, तो इन चीज़ों को आपने यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रख लेना। बाकी देवकी नंदन खत्री हम सब लोग जानते हैं ये किस तरीके के उपन्यासकार हैं, ये भी हमारा जो इसको हम मानते हैं आपका जो प्रसिद्ध ऐतिहासिक उपन्यासकार, ठीक है। तो इसका ना, नाम आपको याद रख लेना है। हालांकि किशोरीलाल गोस्वामी ने भी ऐतिहासिक उपन्यासों की रचना की थी, सबसे महत्वपूर्ण या पहला ऐतिहासिक उपन्यासकार हम इसको मानते हैं। 65 इसने उपन्यास के आसपास लिखे हैं, लेकिन बाबू देवकी नंदन खत्री जो रहे हैं ये भी इसी प्रकार के उपन्यासकारों की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। इनको आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है, ओके। तो याद रखिए इनको, है ना। पंडित लज्जाराम जो शर्मा रहे ये भी आपके प्रेमचंद पूर्व युगीन उपन्यासकार रहे हैं, इनको भी आप यहाँ पर ध्यान में रख लीजिए, हो सकता है इनसे भी आपको जो है वो प्रश्न पूछा जाए। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ये भी पहले के ही रहे हैं, ठीक है। तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है और ये प्रारंभिक उपन्यासकार रहे हैं। इन सब उपन्यासकारों के उपन्यासों से आपको थोड़ा बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना, ऐसे कोई मुश्किल इसमें नहीं है।
प्रणयनी परिणय को कई बार ऐसा भी माना जाता है कि ये रचनाक्रम की दृष्टि से आपका एक महत्वपूर्ण है, इसलिए इस उपन्यास को आपको थोड़ा सा ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर संपत्ति शास्त्र पुस्तक की रचयिता कौन है, तो ये बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, देखिए डायरेक्ट इसका क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। और ये इनकी निबंधात्मक कृति रही है और ये किस पर आधारित है, इसको आपने याद रख लेना है, ये इनकी अर्थशास्त्र पर आधारित इनकी कृति रही है। संपत्ति से याद रख लेना अर्थशास्त्र, ठीक है, सिंपल सा प्रश्न रहेगा यहाँ पर। राजा लक्ष्मण सिंह की तीन थी रचनाएं इनकी इंपॉर्टेंट, जो अनुदित ही रही इनकी, रघुवंश हो गया, कालिदास हो गई, है ना, अब शकुंतला हो गया, ठीक है, इस तरीके से रही इनकी दो तीन रचनाएं, इनको भी याद रख लेना है। राम नरेश त्रिपाठी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, कविता कौमुदी इनकी रही, मिलन, पथिक, मानसी, स्वप्न, ये इनकी कुछ एक कृतियां हैं। श्रीधर पाठक आप सब लोग जानते हैं, प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि माने जाते हैं हिंदी के श्रीधर पाठक। एंड साथ ही साथ यह दूसरा जो स्वच्छंदतावादी कवि माना जाता है ये राम नरेश त्रिपाठी को भी को ही माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि चारों ही विकल्प आपके लिए यही रखे जा सकते हैं और फिर प्रश्न पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा जो है वो द्विवेदी युगीन नहीं थे, तो यहाँ पर राजा लक्ष्मण सिंह आ जाएंगे इसमें कि वो द्विवेदी मंडल के कवियों वगैरह में नहीं आता है। इनका जिक्र हम कहाँ पर करते हैं, जब हम हिंदी के विकासक्रम की बात करते हैं तो यहाँ पर राजा लक्ष्मण सिंह की हिंदी किस प्रकार की थी, ये थी संस्कृत निष्ठ हिंदी, इससे भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 66, उदंत मार्तंड का प्रकाशन कलकत्ता से किस वर्ष आरंभ हुआ था, तो ये हम सब लोग जानते हैं, ये था 1826। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या हो जाना चाहिए था, सही हो जाना चाहिए था 30 मई, ठीक है, 1826। और इसी दिन को हम हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में भी मनाते हैं भारतवर्ष में, ठीक है। नेक्स्ट है प्रकाशन वर्ष के अनुसार मैथिली शरण गुप्त की निम्नलिखित रचनाओं का जो सही क्रम था वो कौन सा था। इनमें से आपको याद रख लेना है, सबसे पहले इसमें क्या आ जाएगा, सबसे पहले आता है भारत भारती। तो भारत भारती देखिए विकल्प नंबर ए में भी है, तो इसको एक बार देख लेते हैं क्या ये सही होगा या नहीं होगा। भारत भारती ये था हमारा 1912 में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है देखना, 1912 में भारत भारती है। पंचवटी आना था दूसरे नंबर पे, साकेत हो जाएगा 1931, पंचवटी वटी 1925 में था, ये 12 में लिख देते हैं। यशोधरा जो है ये 1932। तो इस आधार पर विकल्प नंबर डी क्या हो जाएगा, एग्जैक्टली सही हो जाएगा। जो मैथिली शरण गुप्त है देखना, ये आपको ध्यान रख लेना है, ये आपके जो द्विवेदी युगीन प्रसिद्ध कवि माने जाते हैं और इन्होंने द्विवेदी युग में सबसे ज्यादा प्रबंध काव्य लिखे थे और इसी के चलते आदर्श प्रबंध परंपरा माना है इसको देखना, जो आपके गणपति चंद्र गुप्त रहे हैं, ठीक है। प्रबंध काव्य की आदर्श परंपरा किसने कहा इसको, ये गणपति चंद्र गुप्त ने हिंदी साहित्य के वैज्ञानिक इतिहास में कहा था। क्यों, इसलिए याद रख लेना है कि जो आपका द्विवेदी युग रहा इसको हम प्रबंधात्मकता का युग भी कहते हैं। सबसे ज्यादा प्रबंध काव्य इसी युग में लिखे गए थे और इस युग की सर्वप्रमुख जो विशेषता कौन सी थी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, देखिए प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित रचनाओं का सही क्रम क्या है। एक बार फिर से जो द्विवेदी युगीन रचनाएं ही हैं वो आपको यहाँ पर रखी गई हैं।
तो इसमें देखिए सबसे पहले हिंडोला। हिंडोला जो कृति है ये है जगन्नाथ दास रत्नाकर की, ये इन्होंने लिखी थी अठारह सौ चौरानवे में। इसको आपने याद रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कृति है देखना। अठारह सौ चौरानवे में हिंडोला, जगन्नाथ दास रत्नाकर, जो द्विवेदी युगीन ब्रजभाषा के कवि रहे और इन्हें ब्रजभाषा का अंतिम प्रौढ़ कवि भी माना जाता है। एंड भक्ति और रीतिकाल का समन्वयक भी माना जाता है जगन्नाथ दास रत्नाकर को, इसको भी याद रख लेना है। एंड जगन्नाथ दास रत्नाकर ने समालोचना दर्श शीर्षक से एक निबंध का अनुवाद भी किया था, जो आपका अलेक्जेंडर पोप का एसे ऑन क्रिटिसिज्म ये इनका निबंध था, उसका अनुवाद इन्होंने किया था। इसके अलावा इसकी जो इंपॉर्टेंट रचना थी जो आपका जगन्नाथ दास रत्नाकर हैं, वो कौन सी थी? वो थी इनकी उद्धव शतक, जो भ्रमर गीत परंपरा की इनकी एक श्रेष्ठ रचना मानी जाती है। जयद्रथ वध ये किसकी रचना है? ये महाभारत की पृष्ठभूमि पर आधारित जो मैथिली शरण गुप्त का एक खंड काव्य है, जो जयद्रथ की मृत्यु पर इन्होंने लिखा था। इस बात को भी आपने याद रख लेना है। तो जयद्रथ वध जो है ये कब की रचना है, इसको भी आपको हो सकता है पूछा जाए, ये है उन्नीस दस उन्नीस सौ दस की रचना। इसके अलावा प्रिय प्रवास है, प्रिय प्रवास का जो रचना वर्ष है ये है उन्नीस सौ चौदह। एंड आखिर में हमारा क्या आ जाएगा, हिम तरंगिणी, जो उन्नीस सौ उनचास की है, माखनलाल चतुर्वेदी की रचना रही और सबसे पहले उन्नीस सौ पचास में इस पर इनको क्या मिला था, साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका इससे बनता है, जो आपका ये क्रमानुसार लगाने वाले प्रश्न हैं, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न जो है वो रहते ही रहते हैं और ऐसे प्रश्नों को थोड़ा सा ध्यान दे के हमें ज़रूर पढ़ने की ज़रूरत रहती है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका विकल्प नंबर ए जो है वो सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर लिखा है, उपन्यासों से भी प्रचुर विकास में हिंदी में छोटी कहानियों का हुआ है। कहानियाँ बहुत तरह की लिखी गई, उनके अनेक प्रकार के रूप रंग प्रकट हुए। इसमें तो कोई संदेह नहीं कि उपन्यास और छोटी कहानी दोनों के ढांचे हमने पश्चिम से लिए हैं, हैं भी ये ढांचे बड़े सुंदर। ये विचार किस आलोचक के हैं? तो ये जो विचार हैं ये है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो हिंदी साहित्य का इतिहास है देखना, उसका जो आखिरी भाग है, मतलब लास्ट में आता है, जो नई धारा तृतीय उत्थान रहा, उसके प्रकरण नंबर पाँच से इन्होंने ये लाइनें ली हैं। ठीक है, तृतीय उत्थान, नई धारा तृतीय उत्थान जो रहा उसका प्रकरण पांचवा था, गद्य साहित्य की जो वर्तमान गति है, इस नाम से था। देखिए उसमें इन्होंने ये बात कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। ठीक है, तो इसको भी आप एक बार जरूर देख लीजिए। मैंने पहले ही कहा है कि शुक्ल का जो इतिहास है बड़ा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, चार डग हमने भरे तो क्या किया है पड़ा मैदान कोसों का अभी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पंक्ति है, ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की पंक्तियां, जिन्हें कवि सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिन्होंने प्रिय प्रवास की रचना उन्नीस सौ चौदह में की थी और हिंदी का ये खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। शुक्ल ने इसे महाकाव्य मानने से इनकार कर दिया, ये भी आपको याद रख लेना है। और जो इनका प्रिय प्रवास है वो संस्कृत के वर्णवृत्तों पर आधारित है, जिसमें सात प्रकार के छंदों का इस्तेमाल भी किया गया है। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर अगला प्रश्न है देखिए, सावधान मनुष्य यदि विज्ञान है तलवार तो इसे दे फेंक ताज कर मोह स्मृति के पार, उपयुक्त काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए ये है आपका रामधारी सिंह दिनकर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओज नहीं आग और राग का कवि जिसको कहा जाता है देखना, एंड अधैर्य का कवि, आवेश का कवि भी रामधारी सिंह दिनकर को कहा जाता है। इनकी रचनाएं भी पूछी जाती हैं, इनकी पंक्तियां भी पूछी जाती हैं और इनका सामान्य परिचय से रिलेटेड प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है। और इनका गीति काव्य कौन सा प्रमुख था उससे रिलेटेड भी प्रश्न आता है। कामाध्यात्म की समस्या पर इन्होंने लिखा था, वो कौन सी रचना है उस पर भी लिखा जा पूछा जाता है। कर्ण के जीवन पर आधारित इनकी रचना कौन सी रही है, महाभारत के शांति पर्व से आधारित इनका कौन सा ग्रंथ है, ये जो सारे प्रश्न हैं इनको भी आप एक बार जरूर देखें, यहाँ से भी प्रश्न जो है पूछा जा सकता है। भारत चीन युद्ध पर आधारित इनकी एक कृति रही है, वो कौन सी रही, उन सबको आपने एक बार जरूर देखना है। बाहर बाहर जाते जाते अब तो यह मन खाली है, पर इससे तो जा जाकर पगडंडी एक बना ली है। उपयुक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? तो काव्य पंक्तियां देखिए कहीं से भी आ सकती हैं, इसलिए इनको आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। यहाँ पर जितने भी आपको यहाँ रचनाकार रखे गए हैं, नागार्जुन है आपके प्रगतिवाद के कवि, रघुवीर सहाय, ठीक है, ये आपका जो दूसरा सप्तक के कवि हैं, एंड कुंवर नारायण ये आपके तीसरे सप्तक के हैं, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना भी तीसरा सप्तक के ही रचनाकार रहे हैं और सारे ही रचनाकार महत्वपूर्ण हैं। यहाँ पर ये जो रचना है ये है रघुवीर सहाय की। रघुवीर सहाय की पंक्तियां अक्सर पूछी जाती हैं, इनको आपने ज़रूर याद रख लेना है। एक दूसरी इनकी पंक्तियाँ बड़ी इंपॉर्टेंट कि जनगण में मन जो उसमें कौन भाग्य विधाता है, ठीक है, ये वाली पंक्ति भी इनसे पूछी जाती है, उसको भी आपने याद रख लेना है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना खैर आपको याद रखना ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना। कुआनो नदी, खूंटियों पर टंगे लोग इत्यादि इसकी महत्वपूर्ण कृतियां मानी जाती हैं। नेक्स्ट है, यह दीप अकेला स्नेह भरा है, गर्व भरा मदमाता, इसे भी पंक्ति को दे दो। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की ये पंक्तियां रही हैं। एंड किस पर थी यह, किस कृति में, यह इनकी बावरा अहेरी नामक एक रचना रही है देखना, इस पर ये रचना इनकी रही हैं। हरी घास पर क्षण भर, ये भी इनकी एक महत्वपूर्ण रचना है जिसमें ये कहते हैं कि शब्द केवल जादू हैं। इनकी ये वाली पंक्ति भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसको भी आपने याद रख लेना है, ठीक है। सारी ही रचनाएं यहाँ पर अज्ञेय की ही हैं, इनको आप याद रख लीजिए। नेक्स्ट आता है मेरी जीवन यात्रा के लेखक कौन है, तो ये है महापंडित राहुल सांकृत्यायन। तो यात्रा साहित्य से रिलेटेड जो भी इनकी रचना है उनको भी आप एक बार जरूर देखिए, यहाँ से भी प्रश्न आपको हो सकता है पूछा जाए। नेक्स्ट आता है रामनाथ प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है, तो ये जो उपन्यास है देखिए ये है आपका गबन। गबन उपन्यास बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास है देखना। जालपा इसकी जो नायिका है, और गबन जो है वो किस पर लिखा गया है ये भी आपको याद रख लेना है। स्त्री की जो आभूषण प्रियता है इस पर ये उपन्यास इन्होंने लिखा था, इससे भी आपको प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है प्रेमचंद से। प्रेमचंद के जितने भी उपन्यास हैं उनकी जितनी भी विषय वस्तुएं हैं उनसे रिलेटेड प्रश्न आपको जरूर पूछा जा सकता है कि इनके उपन्यासों की जो विषय वस्तु रही है वो क्या रही है, वहाँ से प्रश्न जरूर आता है। जैसे अनमेल विवाह से संबंधित इनका कौन सा उपन्यास रहा और कौन सा जो है स्त्री की जो आभूषण प्रियता से संबंधित इनका उपन्यास है। अगर हम बात करें गबन की, गबन में मैंने आपको बता दिया इसमें क्या है, गबन में है आपका जो मध्यवर्गीय स्त्रियां होती हैं उनकी जो मानसिक स्थिति और जो आभूषणों के लेकर के उनकी जो सोच होती है वो उस पर लिखा गया है। ठीक है, अगर हम बात करें कर्मभूमि की, तो कर्मभूमि हम देखेंगे ये दलित समस्या पर आधारित है, जिसमें हिंदू मुस्लिम एकता हो गई, दलितों का उद्धार हो गया, अछूतों के उद्धार की बात इसमें की गई है। ठीक है, रंगभूमि ये हम सब लोग जानते हैं, रंगभूमि जो इनका उपन्यास है देखना 1925 का, जो औद्योगिकरण है, उसकी जो दोष हैं, जो पूंजीपतियों का शोषण इत्यादि, ये सारी चीज़ें हैं इसमें जो रंगभूमि में। प्रेमाश्रम, प्रेमाश्रम जो है इनका एक और उपन्यास रहा देखिए, इससे आपको याद रख लेना है कि जो प्रेमाश्रम उपन्यास है ये 1922 का है, इसमें भी इन्होंने उपनिवेशवादी जो सोच रही है इसको लेकर के इसको लिखा है। ठीक है, तो ये थे आपके प्रसिद्ध प्रसिद्ध उपन्यास। हालांकि महत्वपूर्ण इनका उपन्यास है गोदान, उसको भी आपने याद रख लेना है, उसकी विषय वस्तु से संबंधित प्रश्न भी आपको आता है। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ ध्यान रख लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है देखिए ये है आपका कामायनी एक पुनर्विचार के लेखक कौन हैं? तो कामायनी एक पुनर्विचार ये है आपका गजानन माधव मुक्तिबोध की रचना, इसको भी आपने याद रख लेना है। एंड ये इनकी समीक्षात्मक पुस्तक है, देखना यहाँ से प्रश्न जरूर आता है आपको, जितनी भी आलोचना की पुस्तकें हैं यहाँ से आपको जरूर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको आपने एक बार बार जो है वो जरूर ध्यान में रख लेना है। जितने भी यहाँ पर समीक्षक हैं ये सारे ही सारे महत्वपूर्ण हैं, चाहे वो आपका नंद दुलारे वाजपेयी हो गया। नंद दुलारे वाजपेयी जो है देखना इनकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है, सबसे पहला प्रश्न इनसे ऐसा पूछा जाता है कि ये किस प्रकार के समीक्षक हैं, तो याद रख लेना है ये सौष्ठववादी या जो स्वच्छंदतावादी समीक्षकों के अंतर्गत आता है इनका नाम, जो आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी रहे हैं। ठीक है, ये नाम आपको जरूर याद रख लेना है। इसके साथ ही साथ प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि जो आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी रहे हैं इनकी महत्वपूर्ण जो कृतियां थी वो कौन कौन सी थी, उनको आपने एक बार जरूर याद रख लेना है। इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रचना है वो है इनकी एक रचना आती है इनकी लिखना हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी, इसको याद रख लेना है। बात अगर यहाँ पर कामायनी एक पुनर्विचार की हो रही है तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि कामायनी जयशंकर प्रसाद की है और इन्होंने प्रसाद पर सिर्फ जयशंकर प्रसाद शीर्षक से ही रचना रची थी नंद दुलारे वाजपेयी ने। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने नई कविता भी लिखा, निराला पर भी लिखा और पंथ पर भी इन्होंने ही लिखा है। ठीक है, इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। मुक्तिबोध इनकी खैर यही रचना इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा एक दो रचना इसकी और हैं, उनको याद रखने की जरूरत आपको वैसे नहीं है। रामविलास शर्मा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पहली चीज़ तो याद रख लेना है रामविलास शर्मा जो है वो किस प्रकार के समीक्षक रहे हैं, तो इनसे आपको याद रख लेना है कि एक प्रगतिवादी समीक्षकों में सबसे इंपॉर्टेंट नाम है रामविलास शर्मा का। इन्होंने प्रेमचंद को लेकर के लिखा, प्रेमचंद और उनका युग लिखा। ठीक है, और रामचंद्र शुक्ल के ऊपर भी इन्होंने लिखा, रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना ये इन्होंने लिखा था। निराला की साहित्य साधना इन्होंने लिखी, इस बात को भी आपने याद रख लेना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना आपका रामविलास शर्मा। ठीक है, फिर इसके साथ ही साथ इन्होंने लिखा था प्रगतिशील साहित्य की समस्याएं, ये इनका इंपॉर्टेंट है, उसको आपने जरूर याद रखना है। ठीक है, नामवर सिंह आता है, इससे भी जरूर प्रश्न पूछा जाता है। इसने लिखा था इतिहास और आलोचना एंड दूसरी परंपरा की खोज और कविता के नए प्रतिमान, ये इनकी इंपॉर्टेंट कृति है। बाकी इसने छायावाद शीर्षक से एक और समीक्षात्मक पुस्तक लिखी थी। ठीक है, ये भी आपको याद रख लेना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद सेवेंटी सेवन्थ क्वेश्चन है, देखिए सुखमय जीवन कहानी के लेखक कौन रहे हैं? तो सुखमय जीवन, बुद्धू का कांटा उसने कहा था, हम सब लोग जानते तीन ही कहानियां रही हैं। श्रेष्ठ ये थी चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी की कहानी, बहुत ही इंपॉर्टेंट कहानी है, देखना सामाजिकता को लेकर के इन्होंने लिखी थी, याद रख लेना है। रामचंद्र शुक्ल की ग्यारह वर्ष का समय जो इनकी कहानी रही है। ठीक है, जयशंकर प्रसाद के तो खैर बहुत सारे हैं, इनके पांच जो कहानी संग्रह हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, इनको आपने याद रख लेना है। इसके अलावा अगला जो प्रश्न है देखिए, जैनेन्द्र कुमार के उपन्यासों का सही क्रम आपको पूछा गया है कि ये कौन सा है। तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पर इसको याद रखने की ट्रिक ट्रिक है। इनके जो प्रारंभिक चार उपन्यास रहे हैं, परख सुनीता के त्याग और कल्याण को, ठीक है, परख सुनीता के त्याग और कल्याण को, जैनेन्द्र कुमार परख ले सुनीता के त्याग और कल्याण को, बस ये चीज आपने याद रख लेनी है। और हमेशा ये प्रारंभिक चार ही पूछे जाते हैं। परख उन्नीस सौ उनतीस, सुनीता उन्नीस सौ चौंतीस, त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस एंड कल्याणी उन्नीस सौ उनतालीस। इस तरीके से आपका विकल्प नंबर डी जो है वो सही हो जाना था। जैनेन्द्र से आपको याद रख लेना है कि ये किस प्रकार के उपन्यासकार रहे हैं, ये रहे हैं मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार। लेकिन डॉक्टर गोपाल राय ने किसको माना था? वो मानते थे इलाचंद्र जोशी को आपका मनोविश्लेषणवादी प्रथम उपन्यासकार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर हम देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास जो है वो फणीश्वरनाथ रेणु का नहीं है? तो फणीश्वरनाथ रेणु का जो उपन्यास नहीं है ये मंगलसूत्र। मंगलसूत्र उपन्यास किसका है? देखिए ये है प्रेमचंद का अधूरा उपन्यास। ठीक है, इसको भी आपको पूछा जा सकता है देखना कि जो प्रेमचंद का अधूरा उपन्यास कौन सा था, मंगलसूत्र रहा। ठीक है, इसको पूर्णता किसने प्रदान की थी? अमृत राय ने, जो प्रेमचंद के बेटे रहे, उन्होंने इसको पूर्णता प्रदान की थी। फणीश्वरनाथ रेणु किस प्रकार के उपन्यासकार हैं, ये भी आपको याद रख लेना है। ये है आंचलिक उपन्यासकार, मैलांचल इनका श्रेष्ठ उपन्यास है जो 1954 में इन्होंने लिखा था। और आज का आखिरी प्रश्न है देखिए यहाँ पर, चेतना के बिंब जो पुस्तक है इसके रचनाकार कौन है? तो चेतना के बिंब ये आपको याद रख लेना है, ये रहे आपके जो डॉक्टर नगेंद्र है, इनकी ये प्रसिद्ध कृति रही है, इसको भी आपने याद रख लेना है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ अन्य जो पूछे गए हैं देखिए, ये हैं सिर्फ और सिर्फ किस प्रकार के प्रश्न जो आपके एच पी जी के के, तो ये हमेशा बदलते रहते हैं, तो इनको अगर आपने देखना होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अदरवाइज हमने जो लिटरेचर वाला पोर्शन था वो इसमें कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट टाइम हम देखेंगे जो दूसरा क्वेश्चन रहा है इसमें, उसको लेकर के आएंगे आपके बीच में। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर हम आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट जो है वो लाते रहते हैं। Thank you, जय हिंद।